ड्राइवर को वेतन भत्ता मिलता है सुरक्षित गाड़ी चलाने के लिए, टीचर को वेतन भत्ता मिलता है बच्चों को अच्छी तरीके पढ़ाने के लिए, डॉक्टर को वेतन भत्ता मिलता है अच्छी तरीके इलाज करने के लिए। वैसे शासक को, सांसद, विधायक, मंत्री, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री को वेतन भत्ता गाड़ी मिलता है भारत को सुरक्षित करने के लिए, देश को सुरक्षित करने के लिए, भारत की समस्याओं को खत्म करने के लिए। और समस्याएँ कैसे खत्म होती हैं? संसद में कानून बना के, विधानसभा में कानून बना के, संविधान में और संशोधन करके। लेकिन दुख इस बात का है कि नेहरू जी से लेके मनमोहन सिंह तक कांग्रेस ने पचपन साल राज किया और एक के बाद एक एक के बाद एक इतने घटिया कानून बनाए कि भारत की संस्कृति लगातार कमज़ोर होती चली गई। पचपन साल में पचपन महापाप किया कांग्रेस ने। भारत के संविधान जब बना था तो इसमें भगवान राम, भगवान कृष्ण, भगवान गौतम बुद्ध, भगवान महावीर, छत्रपति शिवाजी महाराज, हनुमान जी, भगवान नटराज, सबकी फ़ोटो थी। उन सारे फ़ोटो को निकलवा दिया नेहरू जी ने। भारत का जब संविधान बना तो चूँकि पूरा का पूरा फ्रीडम मूवमेंट वंदे मातरम से हुआ था, इसलिए वंदे मातरम को राष्ट्रगान घोषित करने के लिए प्रस्ताव आया था। उस प्रस्ताव का विरोध किया था नेहरू जी की लॉबी ने। भारत में राष्ट्रभाषा संस्कृत होना चाहिए यह प्रस्ताव खुद डॉक्टर अंबेडकर ने पेश किया था। उस प्रस्ताव का विरोध किया था नेहरू जी ने। डॉक्टर अंबेडकर को इस्तीफा देने के लिए मजबूर किया नेहरू जी ने। श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी को इस्तीफा देने के लिए मजबूर किया नेहरू जी ने। सरदार पटेल को प्रधानमंत्री बनने से रोका नेहरू जी ने। आर्टिकल 370 संविधान में जुड़वाया नेहरू जी ने। आर्टिकल 35 ए संविधान में जुड़वाया नेहरू जी ने। हमारा जो भगवा है, ये जो राष्ट्रीय झंडा है, ये भगवा ध्वज का बन रहा था, उसका विरोध किया नेहरू जी ने। शरीयत एक्ट उन्नीस सौ सैंतीस को कंटिन्यू किया नेहरू जी ने। भारत का दो नाम रख दिया, भारत और इंडिया, ये काम किया था कांग्रेस ने। नागरिकता के लिए घटिया कानून बनाया और सारे घुसपैठियों को भारत में आने दिया, ये काम किया था कांग्रेस ने। देश का विभाजन कराया कांग्रेस ने, चीन को ज़मीन दिया कांग्रेस ने, पाकिस्तान को ज़मीन दिया कांग्रेस ने, लंका को ज़मीन दिया कांग्रेस ने, यूएन की परमानेंट मेंबरशिप चीन को दे दिया, यह भी काम नेहरू जी ने ही किया था। नेपाल भारत में मिलने वाला था, लेकिन उसको नहीं मिलाया नेहरू जी ने। भारत की जो विदेशी कुरीतियाँ थी, कुप्रथाएँ थी, उनको कंटिन्यू किया नेहरू जी ने। आर्टिकल 25 में प्रोपोगेट शब्द जोड़ के भारत में कन्वर्जन का रास्ता खोला कांग्रेस ने। आर्टिकल 30 में संविधान में आर्टिकल 30 जोड़ के मदरसों और मिशनरी स्कूलों को पूरे देश में फलने फूलने का जो अधिकार दिया, वो दिया कांग्रेस ने। गुलामी के नाम को बरकरार रखा कांग्रेस ने। बाबर हुमायूं तुगलक गजनी गोरी के नाम पर सड़क मोहल्ले गलियाँ चल रही हैं, उसको कंटिन्यू किया कांग्रेस ने। गुलामी के निशान को कंटिन्यू किया कांग्रेस ने। काशी, मथुरा, भद्रकाली, भोजशाला, अटाला, जहाँ जहाँ मुगलों ने तोड़ा था उसको आग, उसको लगातार बरकरार रखा कांग्रेस ने। गुलामी की कुरीतियों और गुलामी की कुप्रथाओं को कंटिन्यू किया कांग्रेस ने। तलाके हसन, तलाके हसन, तलाके बाइन, तलाके किनाया, हलाला, मुताह, मिस्यार, तहर्रुश, चार शादी, ये सब कुछ कंटिन्यू किया कांग्रेस ने।
गुलामी की शिक्षा व्यवस्था यानी मदरसा और मिशनरी स्कूलों को आगे प्रमोट किया कांग्रेस ने, गुलामी की चिकित्सा व्यवस्था को प्रमोट किया और भारत की चिकित्सा व्यवस्था को बर्बाद करने के लिए उन्नीस सौ चौवन में ड्रग एक्ट बना दिया। अभी आपने सुना होगा सुप्रीम कोर्ट में लगातार जो पतंजलि वाला मामला चल रहा है, उसकी जो जड़ है उन्नीस सौ चौवन का ड्रग एक्ट है, उसको भी नेहरू जी ने बनाया था। गुलामी की दंड व्यवस्था को आगे बढ़ाया कांग्रेस ने, गुलामी की पुलिस व्यवस्था को आगे बढ़ाया कांग्रेस ने, गुलामी के जुडिशियल सिस्टम को आगे बढ़ाया कांग्रेस ने, गुलामी के टैक्स सिस्टम को आगे बढ़ाया कांग्रेस ने, गुलामी के बिजनेस सिस्टम को आगे बढ़ाया कांग्रेस ने, गुलामी की लैंग्वेज को प्रमोट किया कांग्रेस ने। कांग्रेस ने कभी भारतीय भाषाओं को प्रमोट नहीं किया। वक्फ एक्ट बनाया नेहरू जी ने, कांग्रेस ने। सबसे पहले उन्नीस सौ चौवन में बनाया कांग्रेस ने, उसके बाद इंदिरा जी ने उसको मजबूत किया, उसके बाद नेहरू जी ने, उसके बाद राजीव जी ने मजबूत किया, फिर नरसिम्हा राव ने मजबूत किया, फिर मनमोहन सिंह ने मजबूत किया। आज की डेट में सरकार के बाद जो सबसे ज्यादा जमीन है वो वक्फ बोर्ड के पास है। इसका जड़ किसने रखा, इसका नींव किसने रखा था? कांग्रेस ने। प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट बना के काशी मथुरा भद्रकाली भोजशाला अटाला के हमारे मंदिरों को रिस्टोर करने का रास्ता रोका कांग्रेस ने। उन्नीस सौ नाइनटीन नाइनटी वन में कांग्रेस ने कानून बनाया था। माइनॉरिटी कमीशन जो एक्ट उन्नीस सौ बानवे में बनाया था कांग्रेस ने। ये वक्फ एक्ट को दोबारा फिर से खतरनाक बनाया उन्नीस सौ पंचानवे में कांग्रेस ने। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया कांग्रेस ने। जामिया को माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया कांग्रेस ने। माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्ट्री पहली बार भारत में 2006 में बनी थी, वो भी बनाया था कांग्रेस ने। माइनॉरिटी कमीशन पहली बार उन्नीस सौ बानवे में बना था एक्ट कानून बना के, वो भी पहली बार कांग्रेस ने बनाया था। विदेशी फंडिंग मिलती रहे यहाँ माओवादियों को, नक्सलियों को, जिहादियों को, मिशनरियों को, कट्टरपंथियों को, सबको विदेशी फंडिंग कराने के लिए एफसीआरए कानून बनाया था कांग्रेस ने। हिंदू, जैन, बौद्ध, सिख को आपस में बांटा कांग्रेस ने। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, दलित के बीच में खाई पैदा किया कांग्रेस ने। जाति का जहर घोला कांग्रेस ने, भाषा का जहर घोला कांग्रेस ने, क्षेत्र का जहर घोला कांग्रेस ने, नॉर्थ साउथ उत्तर दक्षिण के आधार पर देश को पूरा विभाजन किया कांग्रेस ने। मुगलों से ज्यादा लूटा कांग्रेस ने, अंग्रेजों से ज्यादा लूटा कांग्रेस ने। आपको पता होगा सत्तर हजार करोड़ का कॉमनवेल्थ घोटाला, एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ का टू जी घोटाला, एक लाख छियासी हजार करोड़ का कोयला घोटाला। कुल मिला के देखें तो कांग्रेस के पचपन साल के राज में लगभग पचपन लाख करोड़ रुपए लूटा गया है और ये पैसा हमारा आपका टैक्स का पैसा है। पचपन साल में पचपन लाख करोड़ रुपए कांग्रेस के समय में घोटाले हुए हैं। अगर आप सारे घोटाले मिला दीजिए, आप गूगल करिएगा, आपको ए टू जेड सारे घोटाले मिल जाएंगे। प्रियम्बल में लिखा हुआ है कि भारत एक संप्रभु राष्ट्र है। संप्रभु राष्ट्र तब होता है जब न गुलामी का नाम हो, न गुलामी का निशान हो, लेकिन उसके लिए कुछ भी किया नहीं कांग्रेस ने। संविधान कहता है one nation one penal code होता है, कांग्रेस ने कुछ भी नहीं किया। संविधान कहता है one nation one police code होना चाहिए, कांग्रेस ने उसके लिए कुछ भी नहीं किया। संविधान कहता है one nation one labour code होना चाहिए, कांग्रेस ने कुछ भी नहीं किया। संविधान कहता है one nation one agriculture code होना चाहिए, कांग्रेस ने कुछ भी नहीं किया। संविधान कहता है one nation one election code होना चाहिए, कांग्रेस ने कुछ भी नहीं किया। संविधान कहता है one one nation one legislature code होना चाहिए, संविधान कांग्रेस ने कुछ भी नहीं किया। संविधान कहता है one nation one heritage code होना चाहिए, भारतीय धरोहर संहिता होनी चाहिए, कांग्रेस ने कुछ भी नहीं किया।
संविधान कहता है एक ड्यूटी कोड होना चाहिए, one nation one fund duty code होना चाहिए, लोगों के कर्तव्य सबके निर्धारित होने चाहिए। उसके लिए कांग्रेस ने कुछ भी नहीं किया, कोई ड्यूटी कोड नहीं बनाया। भारत की, भारत का संस्कार, भारत की संस्कृति आगे बढ़े, आर्टिकल 29 भी यही कहती है। एक संस्कृति, एक संस्कार कोड होना चाहिए, कल्चरल कोड होना चाहिए था, कांग्रेस ने उसके लिए कुछ भी नहीं किया। One nation one judicial code होना चाहिए, लोगों को जस्टिस विद इन ईयर मिले, एक साल के अंदर लोगों को न्याय मिले। कांग्रेस ने कभी इस पर चिंतन, चर्चा ही नहीं किया, कभी चिंतन भी नहीं किया, जबकि कॉन्स्टिट्यूशन के कई सारे प्रोविजन प्रोविजन ऐसे हैं जहाँ बार बार कहा गया लोगों को जस्टिस मिलना चाहिए, जल्दी मिलना चाहिए। तो जल्दी जस्टिस का मतलब कम से कम एक साल के अंदर मिल जाना चाहिए, लेकिन कांग्रेस ने इस पर कभी कोई काम नहीं किया। संविधान का आर्टिकल 26 कहता है कि सबको अपने अपने धार्मिक स्थान बनाने का अधिकार है, लेकिन मठ मंदिरों को लिए जो पच इस समय पैंतीस कानून चल रहे हैं, वो ज्यादातर उसमें से कांग्रेस के कार्यकाल में बनाए गए। मजार दरगाह मस्जिद चर्च सरकार के कंट्रोल में नहीं है, लेकिन मठ मंदिर सरकार के कंट्रोल में 18 राज्यों में 35 कानून चल रहे हैं। एक लाख करोड़ से ज्यादा मठ मंदिरों का चढ़ावा सरकार लेती है। ये काम किया कांग्रेस ने। कायदे से एक one nation one endowment code होना चाहिए था, यानी एक भारतीय धर्मस्थल संहिता होनी चाहिए थी। कांग्रेस ने उसके लिए कभी कोई नई काम नहीं किया। हमारे पास दो परसेंट जमीन है, चार परसेंट पानी है, जनसंख्या बीस परसेंट हो चुकी है। जनसंख्या जिस हिसाब से बढ़ी है उसके हिसाब से भारत में एक पॉपुलेशन कंट्रोल लॉ होना चाहिए था, कांग्रेस ने उसके लिए कुछ भी नहीं किया। One nation one administrative code लागू होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, उसके लिए कुछ भी नहीं किया। वास्तव में अगर आप पूरा ध्यान से देखें तो 55 साल के राज में कांग्रेस ने डिवाइड एंड रूल किया है, बांटा है, लूटा है, लुटवाया है, और नतीजा क्या हुआ, आज हम यहाँ पहुँच चुके हैं। न कांग्रेस की गलत नीतियों का परिणाम यह रहा कि भारत के 9 राज्यों में हिंदू, जैन, बौद्ध, सिख खत्म हो चुके हैं। भारत के 800 जिलों में से 200 जिलों में हिंदू, जैन, बौद्ध, सिख खत्म हो चुके हैं। भारत के 6000 तहसीलों में से 1500 तहसीलों में हिंदू, जैन, बौद्ध, सिख खत्म हो चुके हैं। ये कांग्रेस की गलत नीतियों का परिणाम था। अगर इसके बाद भी आपको लगता है कि नहीं, जाति के आधार पर वोट करना है, भाषा के आधार पर वोट करना है, क्षेत्र के आधार पर वोट करना है, कांग्रेस को वोट करना है, कांग्रेस पुरानी पार्टी इसलिए वोट करना है, तो आप वोट करिए, फिर तो बर्बादी से कोई रोक नहीं सकता। मैंने तो आपको सच्चाई बताई है कि आज अगर भारत में घूसखोरी, कमीशनखोरी, जमाखोरी, मिलावटखोरी, कालाबाजारी है तो इसका मूल कारण है कांग्रेस के द्वारा बनाए गए घटिया कानून। अगर भारत में धर्मांतरण हो रहा है, घुसपैठ हो रही है, तो इसका मूल कारण है कांग्रेस के द्वारा बनाए गए घटिया कानून। अगर भारत में जिहाद है, मजहबी उन्माद है, पत्थरबाजी है, तो इसका मूल कारण है कांग्रेस के द्वारा बनाए गए घटिया कानून। अगर भारत में अराजकता है, भारत में जिस तरीके से डेमो, डेमोग्राफिक इंबैलेंस हो रहा है, इसका मूल कारण है कांग्रेस की तुष्टिकरण वाली पॉलिटिक्स। कांग्रेस ने हमेशा के हमेशा भारत में एक विशेष समुदाय को ऊपर रखा, एक विशेष समुदाय का ध्यान रखा और नतीजा क्या हुआ? भारत में सबसे ज़्यादा सरकार के पास जो सबसे ज़्यादा लैंड है, ज़मीन है, वो या तो चर्च के पास है या वक्फ बोर्ड के पास है। होना चाहिए किसके पास? मंदिरों के पास। लेकिन मंदिरों की ज़मीन को कांग्रेस ने कब्जा कर लिया। ऊपर से जो अठारह में अंग्रेज़ों ने लैंड एक्विजिशन एक्ट बना के पूरी ज़मीन चर्च को दिया था, उसमें से एक एक बीघे ज़मीन वापस नहीं लिया, एक एकड़ ज़मीन वापस नहीं लिया। दूसरी तरफ़ नेहरू जी ने उन्नीस सौ चौवन में बाकायदा वक्फ एक्ट बना के पूरा। तो आज की डेट में सरकार के पास जो सबसे ज़्यादा ज़मीन किसके पास है? चर्च के पास और वक्फ बोर्ड के पास। इसका मूल कारण है कांग्रेस के घटिया कानून। मैं आपसे निवेदन करता हूँ, भारत को बचाना चाहते हैं, भारत की संस्कृति को बचाना चाहते हैं, भारत की परंपरा को बचाना चाहते हैं तो जाति जाति भाषा क्षेत्र से ऊपर उठिए, अपने आने वाली पीढ़ियों को सोचिए। आज के नेता 25 साल के बाद आपके बच्चों को बचाने नहीं आएँगे। आखिर उन्नीस में जब विभाजन हो रहा था, मारपीट हो रही थी, कोई नेता किसी को बचा रहा था क्या? सारे नेता खुद ही भाग आए, भारत भाग आए थे। चाहे वो जेठमलानी जी हो, चाहे आडवाणी जी हो, चाहे गुजराल साहब हो, चाहे मनमोहन सिंह जी हो, सब लोग अपनी अपनी जान बचा के हम यहाँ चले आए थे। कोई नहीं वहाँ रुका पाकिस्तान में लोगों की मदद करने के लिए। अफ़गानिस्तान की क्या सिचुएशन आप जानते हैं, पाकिस्तान की क्या सिचुएशन आप जानते हैं, बांग्लादेश की क्या सिचुएशन आप जानते हैं, भारत के 200 जिलों की क्या सिचुएशन है, भारत के 900 भारत के नौ राज्यों की क्या सिचुएशन है और भारत के 1500 तहसीलों की क्या सिचुएशन आप जानते हैं। भारत के बॉर्डर पे 300 तहसील हैं 300 के 300 तहसीलों की डेमोग्राफी बदल चुकी है। इसलिए मेरा आपसे निवेदन है, दल गुलामी छोड़िए, कठोर कानून की मांग करिए। इस समय ज़रूरत है कठोर कानून की, ज़रूरत है one nation one penal code की, one nation one civil code की, one nation one police code की, one nation one citizenship code की, one nation one business code की, one nation one tax code की ज़रूरत है धर्मांतरण, घुसपैठ, जनसंख्या विस्फोट के खिलाफ कठोर कानून की। मेरी बात ठीक लग रही हो, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिएगा। अगर आप नहीं शेयर करते हैं तो स्वाभाविक सी बात है लोगों में जागरूकता नहीं आएगी, और जागरूकता नहीं आएगी तो लोग सही मन से चीज़ों को समझेंगे नहीं और पार्टियों के गुलामी करते रहेंगे, नेताओं की गुलामी करते रहेंगे और 25 साल के बाद दो में वही होगा जो उन्नीस में हुआ था।